कस्मीर को अनोरस बच्चे की तरह 370 को धारा 370 को अनोरस बच्चे की तरह गले लगाये थे आपने मोदी जी को दुबारा प्रदानमंत्री बनाया पांच अगस्त 2019 को मोदी जी ने धारा 370 को समाप्त कर दिया भाई और बेनो मोदी जी ने इस देश से आतंक वाद को समाप्त करने का काम किया दस साल तक सोनिया मनमोन की सरकार थी सरद राव इसके अंदर मंत्री थे आए तिन पाकिस्तान से आलिया मालिया जमालिया आते थे बम दमाके करकर चले जाते एक कॉंग्रेस पार्टी वोट बेंक की रादनिती के कारण कुछ नहीं कर दी भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बनी पुल्वामा और उरी में गलती करी दसी दिन में मोदी जी ने पाकिस्तान के घर में खुश कर सर्जीकल स्ट्राइक और एर्श्ट्राइक करकर आतंकवादियों का सफाया करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है और भाई और वेनों मुझे बताओ त्रिपल तलाग हटाना चाहिए या नहीं हटाना चाहिए अरे जोर से बोलो हटाना चाहिए या नहीं हटाना चाहिए एक कॉंग्रेस पार्टी आज भी कहती है वो वापस आए तो त्रिपल तलाग लेकर आएगे मैं आज अकोला वालों को कहकर जानना हूँ, कॉंग्रेस पाटी को ना वापीस आने देंगे, ना त्रिपल तलाक को वापीस आने देंगे। किया गया, बेटियों को उठाकर निकाप पढ़ दिये गए, उनको सुरक्सा देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए, जोड से बोलों देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए। वो भारत की सरण में आए, मोदी जी ने सिये लाकर हिंदू बहुत सीख जैन हमारे सरणार्थी भाईयों को नागरिक्ता देने का काम किया। इस चिदंबरम कहते हैं, कॉंग्रेस पार्टी कहती है के हम सी ये रद कर देंगे। जब तक भाजप का एक छोटा बच्चा भी जिन्दा है, हम सी ये को हाथ नहीं लगाने देंगे। भाईयों और बेनों, मोदी जी ने दस साल के अंदर गरीब कल्यान का धेर सारा काम किया। असी करोड गरीबों को पांच किलो अनाज प्रती व्यक्ति प्रती मा मुप्त देने का काम किया। बारा करोड स्वचालाई बनाए, चार करोड गरीबों को घर दिया, दस करोड लोगों को उजवला का गैस का सिलिंडर दिया, चार करोड लोगों को नल से जल दिया, साथ करोड लोगों को पांच लाग किया, पूरा स्वास्त का खर्चा फ्री अब कोस्ट कर दिया। और अकोला वालों धोत्रे को सानसत बना दो, अब सिर्फ गरीबों को नई, सतर साल की हर आयू वाले को पांच लाग तक की सभी इलाज मुक्त कर दिया जाने वाला है। यह माताय बैने बैठी है, गैस का सिलिंडर महिने में दो बार भरना पड़ता है ना, अब नहीं भरना पड़ेगा आपके घर में पाइप से गैस बेजने का काम नरेंद्र मोधी सरकार करने वाले है। भाई और बेनों, मैं आज कहना चाहता हूँ, कॉंग्रेस पार्टी जूट फेला रही है, कि भाजपा को 400 सीटे आएगी, तो आरक्षन चल जाएगा। अरे, कॉंग्रेस वालो, हमें समविधान बदलने की ताकस देश की जनता ने दस साल से दी, 2014 में भी पूर्ण बहुमत दिया, 19 में भी दिया, हमने आरक्षन नहीं हटाया, हमने क्या हख़ाया, हमने पूर्ण बहुमत का उप्योग क्या किया, तीन सो सत्तर हटाने में किया, त्रिपल तलाक हटाने में किया, अतंकवाज समाथ करने में किया, और तीन सो सत्तर का उप्योग सीए लाने में किया। अकवला के भाई और बहनों, आज मैं आपको मोदी जी की एक गैरंटी कहकर जाता हूँ, जब तक भारतिय जनता पार्टी है, इस देश से, ST, SC और OBC का आरुक्षन कोई नहीं हटा सकता, ये मोदी का गैरंटी, भाई और बैनों, पूरे विदर्ब में और सिंचाई परियोधनाओं में, नरेंद्र मोदी सरकार और एकनाच सिंदे देवेंद्र सरकार ने धेर सारा काम किया है। भाजपा विदर्ब में जल प्रबंदन के लिए कटिबद, लगबग 89,000 करोर डुप्या की बैन गंगा, नल गंगा, इंटर लिंकिंग योजना को हमने मनजुरी दिये, जिससे अकोला का सूखा हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगा। सामगाओ जालना रेलवे मार्क के लिए 50 प्रतिसत निधी राज्य सरकार की लेकर रास्ता चालू किया। अमरूट तू में 21,000 करोड के काम किये, 160 करोड से विदर मरावठावाडा डेरी प्रोजेक्ट डाला, अकोला में वेटरिनिट्री कॉलेग डाला, उल्डाना में मॉडन औरेंज प्रोसेसिंग सेंटर डाला, 1700 करोड का वेश्ट प्रोजेसिंग का प्लांट डाला, और लोनार समवर्दन के लिए 370 करोड का प्लांट डाला।